कि सबसे पहले हमने पांच पीस बनाना को ग्रेट कर लिया है और उसके बाद हमने वनीला बार के प्रिमिक्स ले लिया है 500 ग्राम्स एंड 140 ग्राम्स चोकोचीप्स और 150 ग्राम हमने पानी ले लिया है हुआ है हम वनीला बार के जो प्रिमिक्स से इसमें हम पहले पानी डालेंगे फिर इसमें हम वेजटेबल ओयल 150 ग्राम्स डालेंगे अब इसमें हम बनाना जो ग्रेट किये थे बनाना आड़ करेंगे जो हमने पांच पीस जो है बनाना को ग्रेट किया था अब इसको में दुबारा इसको मिलाएंगे अब इसको मिलाएंगे अब हम इसमें चोको चीप्स एड़ करेंगे करेंगे इसके ऊपर से हम स्प्रिंकल करेंगे केट के ऊपर बेकिंग करने के लिए इसको अवन में डालेंगे तो अब हमने इसका पेपर मोल्ड जो है रेडी कर लिया है अब इसी में हम बनाना चोको चीप सिनिमन केक का बेटर डालेंगे बेक करने के लिए एक पेपर कप मोल्ड में हम 350 ग्राम डालते हैं जाके फिर वह परफेक्ट सेफ में आता है यह हमारी पूरी रेशिपी में चार पेपर कप जो यह मोल्ड है चार मोल्ड रेडी होगा बनाना सिनिमन चोको चीप स्प्रिंकल करेंगे वन बाई वन फिर इसको हम 180 180 आप डाउन जो टमपरेचर है 180 का उस पर हम इसको ट्वंटी टू ट्वंटी टू मिनट्स इसको बेक करेंगे अब हम इसको बेक करेंगे अवन में जो बनाना चोको चिप्स केक था देखिए रेडी हो चुका है देख रहे हैं काफी खुबसूरत लग रहा है और यह खाने में काफी खुबसूरत ही है काफी टेशटी और यम्मी है आप देख सकते हैं ये बेक होकर निकल चुका है ऑवन से का का